नमस्कार दोस्वों आप शिबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों आप शिबी को बता दें कि आने वाले 24 घंटों का शमय दोस्वों आप शिबी के जुनकाल में जो गरहों के सिती बन रही है दोस्वों बेहदी शुबकारी बन रही है जेंदोसों आने वाले 24 घंटों का शमय आपके लिए बहुती महत्पून शमय है लेकिन दोसों हम आप शिबी को बता दें कि यश्मी आपको कुछ चीजों को लिकर बेहदी शावधान रहना होगा जेंदोसों यश्मी आपके शत्रू वर्ग के व्यक्ति आपके खिलाप बहुती बड़ा शीडन्त रच रहे है जेंदोसों और अगले 24 घंटों के अंदर आप शिबी की जुमकाल में कुछ ऐसी विकर्ट परिस्तिती भी बनेंगे जहाँ पर आपको अत्ती शावधान रहने के अवशकता पड़ेगी जेंदोसों और अन्य था आपका दुश्मन आपके शत्रू आपके उपर बड़ा ही इल्जाम लगा शकता है जेंदोसों हम आप शिबी को बता दें कि आज की इस वीडियो को आप भूल कर भी नजरनदाज मत कीजीगा जेंदोसों ये वीडियो आप शिबी को देखना बेहदी आवशक है जेंदोसों आने वाली 24 गंटों का शमे आपके लिए बेहदी महत्पून शमे है लेकिन दोसों अगर आप शित्रू के जाल में फ़श गए तो दोसों बहुत शारी लावशी आप वँवशित रह जाएंगे जेंदोसों हम आप शिबी को बता दें जो बेश जातक आज के वीडियो को अंते तक द्यां से देख लेगा उनका जीवनकाल में उन्हें हुआ कुशकबरी प्राप्त होगी जो के अगले 24 घंटों में उनके किश्मत में लिखा है और दोसों जो इन्हें नजर अंदाज कर देगा तो दोसों हुआ जाने अंजाने किश्मत के लिखाश यह अंचित रह जाएंगे अशत्रू के जाल में फंजाएंगे जियां दोसों हम आप शिवी को बता दें कि आज के वीडियो में हम आपको कुछ महत्मुन सच्चाईवी आप शिवी को बताने वाले हैं कुछ इसे सच्चाईशी आप शिवी को रूबरू करवाने वाले हैं जिने जानकर दोस्तों आप शिबी के होस भी उड़ेंगे और दोस्तों जब आप यह बातों कुछ उनेंगे तो दोस्तों आप यह बात जरूर ही कहेंगे कि काश आपने यह बात हमें पहले बता दी होती हमारा जिन्दगी ही बदल जाती जिया दोस्तों इसलिए दोस्तों हम आप शुवी को विदा दें कि आपके कुंडली में शुक्र शनी और गुरू के स्थिती बहुती भागिशाली बनने वाली है जिया दोस्तों हम आप शुवी को विदा दें कि गुरू का शात आया श्मी आपके श्रनी के स्थान पे होने वाले हैं जिनके कर दोसों शस नाम का भी शुबियोग कर निर्मान होगा और दोसों मालवाई नाम का भी शुबियोग कर निर्मान होगा जिया दोसों यानि की जहां पर भोलेनात आप शिवी के घर आने वाले हैं शाक्षात यश में मंगल यानि की भगवान महावली हर्मान जी भी रहने वाले ही जियां दोसों अगले चार दिनों तक दोसों जो भी व्यक्ति इस वीडियो में जो हम बात बताने वाले उन बातों को धियान में रखेगा दोसों उनुचल जीवन बिलकुल ही शबल हो जाएगा और दोसों इस धरती नियारी में, कोई भी इंशान नहीं है, जो फिर रुक पाएगा। जे दुसों कोई भी इंशान रुखने शक्ता। दुस्तों आने वाले चार दिनों का श्मे आपके लिए बहुत ही भाखेषारी श्मे art मगवान भोलेनात और मातालक्षमी की असीम अनुकमपा आपशिवी को प्राप्त होने वाली है जियन दोस्तों इसमी शाकछात आपशिवी की जिवनकाल में धनकी द्वी मातालक्षमी और देवों के देव महादेव आपशिव के जिमकाल में आने वाले हैं जे दोस्तों, इस वडियो में हम आपको शम्पुन ज्यानकारी देने वाले हैं, कि अगले चार दिनों का शिम्में आपके लिए आखिर केशे रहने वाले हैं। कौन कौन से बातों का ध्यान आपको रखना होगा, कौन कौन से बड़ी खुश्गवरी आश में आपको मिलने वाली है। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से बहले शर्व प्रतम जो भी भगवान भोली नात और धनकी देव माता लक्षमी के सच्चे पिरभगते हैं। और माता लक्षमी आप शुरू के जुनकाल के शारे कश्चनों को दूर कर देंगे। दोस्तों अब आपको बताते हैं। बहुती महत्मू रहने वाले हैं। दोस्तों हम आप शुरू के जुनकाल में अगले चार दिनों तक दोस्तों बहुती बड़ा शुब्योग बन रहा हैं। यानि कि दोस्तों कड़रों पाती यूग बन रहे हैं। दोसों, शब से पहले दोसों हम आप शुक बता दें कि शुक्र का गादा भाव में बल्वान हो जाना जातों को हमेशा शुक धन और सब कुछ प्राप्त करवाते हैं। लाब के बहुत शारी मोके खुलने वाले हैं। शबी लोग आपके शमान इशली करते हैं कि आपके अच्छे भाव होते हैं। बस दोसों आप शिवी को बता दें कि इन्ही के कारण आप शिवी के जनकाल में कई बार शिव का भी आशिरवात प्राप्त होते हैं। जें दोसों और इन्ही शबी के कारण आप शिवी के जनकाल में अशिमे शिव नाम का भी शिवी योग करने मान हुआ हैं। यानि कि दोसों अब आप शिवी के जनकाल में बहुत ही बड़ी खुशकबरी भगवान शिव और धन के दिवी माताल लक्ष में अगले चार दिनों के अंदर देने वाले हैं। तो दोसों अगले चार दिनों में आपको कुछ बातों का ध्यान भी रखना बहुत यदा उश्यों होंगे और कुछ कारण करना आपके लिए बहुत यदा जरूरी भी होंगे। तो दोसों इस वीडियो को बश आप शुरूश लेकरन तक ध्यान शिवी देखियेगा। दोसों हम हरी के बात आप शिवी को बिल्कुल ही द्यान से समझाने वाले हैं, हरी के बात आपको द्यान से बताने वाले हैं कि कौन-कौन शे लाब, कौन-कौन शे खुशवरी आप शिवी को मिलने वाली हैं। जिया दोसों, शब से पहले हम आप शुबी को बता दें, कि एश्मी शुक्र की सित्यी आप शुबी के कुण्डली में अच्छे होने के वज़味 से, दोस्वों आप शुबे की जुनकाल में धन की दिवी माता लक्षमी की अश्यम अश्यरवात प्राप होने वाली है अश्यम करप आप शुबे की जुनकाल में आने वाली है जिया दोस्वों और दोस्वों अगले सार दिनों तर आप शुबे की जुनकाल में जो भी धन से जु वाली है. आपके जुनकाल में जौवी परशानियाां पिछले कईश में से पेशों को ले कर आ रहा है दोसमें फिस वेशारी परष्वानियां अब खत्म होने वाली है. क्यों यह शमय धन की दिव्माताल कजम्ह आप शुमी आप के जुनकाल में काफी पर्शन हुए काफी आप अपने जुनकाल में महनत वी किए हैं उन्यों कि शुष का महनत का वी फल आपशाइब् origin को प्राप्त होने वाले हैं कि यह अफर स्मय को घोर मेंगेता भगान शनी की बहुत लिया और थादरा है कम शुर्भी को राहू शेभी बचा रा है जी जह कुए राहू की स्थिति आप शिवी की जुनकाल में परवल होती है तब तब दोस्तों आपके अच्छे कर्म आप शिवी को बचाते हैं यानि कि आपके अच्छे कर्म ही शनीदेव को परशन करते हैं और उन्हीं के वज़र से आपको अपनी जुनकाल में कई बार लाब के स्थिति भी देखने को मिलती है। दोसों कई बार आप शभी के जुंकाल में इससे कार हैं जो नीता है। दोसों आपने पिछले शमें नत्राल में बहुत ज़्यादा मेहनत किये हैं या फिर बहुत ज़्यादा आपने पिछले शमें में दुख को देखा है जिहां दोसों हम आप शिबी को बता दें कि पिछले शमें से ही आप पने जनकाल में इतना मेहनत कर रहे हैं कि दोसों आप यह बात किशी को भी नहीं बताते हैं दोस्तों आप शिवी लोग इतने करमशील हैं कि दोस्तों किशी के दिल को भी आप ठेश पहुंचाना नहीं चाते हैं दोस्तों आप हमेशा यह चीज़ शोचते हीं कि जो लोग हमारी शाथ आज बुरा कर रहे हैं उनके शाथ कल बुरा होगा कि आखिर इश्वर कब तक हमें संकड़ देगा आखिर इश्वर कब तक हमें दुख देगा दोस्तों बहुत शारी विजार आपशिवी के मन में चलते लेकिन दोस्तों हम आफशिव को बता दें, कि इश्वर हमेशा आफशिवी के साथ है, कभी भी आपके भाग खराब नहीं हुए, कभी आपको गरों का शुप फल नहीं मिला है, लेकिन दोस्तों कईवार रिश्य होते हैं, जब गरों के स्तिती बदल जाती है, जब बहुत शा इश्य लिटो तो कहते हैं कि दोस्तों भगवान के घर देर है, लेकिन अंधेर नहीं है, जब दोस्तों और अगले आने वाले चार दिनों का शमय भी आप शिवी के जुनकाल में कुछ यही समय को लेकर आने वाले हैं, जब दोस्तों आपके कारियों में शुबलताओं की प खुले नात का भी शिवी मश्रबात आप शिवी के जिउनकाल में शिवी होने वाले हैं, जिसकोई भी दुश्मन आप शिवी का कुछ विगाड़ नहीं पाएगा, आपका बाल भी बाका नहीं कर पाएगा, जिनके कारना दोस्तों और चार दिनों में आपको बड़ी जो लोग पिछले कैश्मे से बिरोजगार हैं रोजगार की तलाश में या फिर दोस्वों जो लोग पिछले कैश्मे से नई रोजगार की तलाश कर रहे हैं दोसों उन्हें शबी की मुनकमनाई यश्मे पूरी होने वाली है क्योंकि शाक्षात देवों के देव महादेव का शॉय आप शबी के कुंडली में पढ़ा है जिन के कारण आप शबी को यश्मे सभी कारियों में लावगी ही पराप्ति होगी प्रंतु आपको कुछ बातों को लेकर शावध दोस्तों एशा अगर आप करेंगे जो भी शाय आप शबी के उनकाल में है जो भी आपकी कुंडली में शिव नाम का शुब्यों है दोस्तों इनका शुप प्रभाव आप शिवी को देखने को मिलेगा कि दोस्तों आपके अच्छे शौभाव आपकी अच्छे ही कारी के जिया दोस्तों और आने वाली चार दिनों का श्मे आप सभी के जुनकाल के लिए बहुत ज़्यादा भागेशाली श्मे है यह श्मे खुद को शाबिद करने वाला श्मे है यह श्मे खुद को एशा कोई दिखाने का श्मे है कि दोस्तों सभी लोग जो लोग आपके नाका कामयाभी देखना चाहते थे उनको अपना कामयाभी का जढ़े का धिकσι्ज़नाहे का शमय जिर दोस्टों शमय बहुत भलवान है इस परकार कहा कि दो नमर के धं़े आपको बहुलकरू हैं किशी के कहने पर कोई भी कारें के शुरुवात भूल कर भी मत किजिएगा इंशे आपको खानी हो शकती है अश्पलताएं आपके हाथ लग शकती है क्यों दोस्तों एश्मे गरहों की इस्तती बहुत ही अच्छी आपकी कुंडली में हैं अगर किशी व्यक्ति का आप शलह मानेंगे तो उनकी कुंडली की इस्तती अश्मे बूरी हो जाएगी और दोस्तों उनका परवा उख्षिवे की जुकाल में भी बुरा होगा इसलिए दोस्तों इन्हें चार दिनों के अंदर आपको इस बात का ध्यान लखना सबसे ज्यादा आवश्य होंगे कि दोस्तों ब इसी के भी उपर आंख मून कर भरुशा नहीं करना है चाहिए दोस्तों कोई भी कितना करेबी इन्शान हो कोई भी हो यश्मे आपको धोगा मिलने के परवल सोमाओना है कि दोस्तों शफलताएं आपकी एक अदम चूमने वाली है आप जिजबी चेतर में जाने वाले हो आपको कुछ ना कुछ नुक्षान होता है इसलिए दोस्तों शब्श्री भला यही है कि आप किशी के भी बात में ना लगें किशी पर भी आँख मून कर भरुशा ना करें दोस्तों शोच मजकरी अगले चार दनों के इंदर आपको कारी करने हैं दोस्तों ऐसा अगर जो भी अशुब गरह है जो भी आपको नुक्षान परसाना चाहता है वो भी शान्त होंगे क्यों दोस्तों आपके कुण्टली में बहुत यह अच्छी योग का निर्मान है जिए दोस्तों ऐश में शिव नाम का शुब्योग है तो दोस्तों इंशे शाक्षात भगवान भ घर में कौनशी बातों का ध्यान रखना है दोस्तों अपने घर में आपको अब शाप शफाई का ध्यान रखना है यह दोस्तों इशिवर आपको शंकित देने वाले हैं आपके घर में आगमन करने वाले हैं तो दोस्तों इशे में शाप शफाई का आपको ध्यान रखना है क इसे के भी प्रति आपको गलत भावनाएं, अपने अंदर भूल कर भी नहीं लाने हैं। जेलो सो, हम आक्षव को बता दें कि ये बाते हैं, हमेशा इश्वर को ही प्रशन आती हैं। गश्वर करने नहीं जेवे बहर भी जाएंगी। भी शमाचें के घर में प्रशिव की भी पेशों कि लेकर जो भी अरतिक दंग्या हैं धन सब्सक्रक्रकों लेकर हुएंने हैं। के जिवन काल पर रहने वाले हैं जिया दोसों इश्क उपरांदी दोस्तों हम आप शिवी को विदा दें कि यश्मी आपको अपने जुनकाल में कौन-कौन बातों को भी बताएंगे जिसे के कुछ चीजों का दान आपको अगले चार दिनों तक भूल कर भी नहीं करना है जिया दोसों हम आप शुक बदा दें कि दोसों अगले चार दिनों के अंदर आपको जाड़ू को किशी को भी दान में नहीं देना है इसे दोस्तों आपके घर में जो भी धन की देवी माताल लक्षमी आई है वो रुष्टो जाएंगी जियां दोस्तों जाड़ू का दान करने से घर में कभी भी धन की धन नहीं टिकता है जे दोसों, इश्कु उप्रांदी दोसों, हम आप शिव को बदा दें, इस्टिल के वस्तों का भी दान, आपको अगले चार दिनों के अंदर किशी को भी नहीं करना है, इसे दोसों घर में शुक्षानती नश्ट हो जाती है, और भगवान हमीशा इसे घरों से रुष्टो र ही करना है, इसको उप्रांदी दोसों, हम आप शुक्षान का दान करना बहुत एदा पून्य की प्राप्ति होती है, जे दोसों, इसलिए अगले चार दिनों के अंदर आप इर्शे किरियाएं कर सकते हैं, लेकिन दोसों भूल कर भी आप किशी को बासी भोजन का दान मत जे दोसों, और बासी भोजन का दान आपको जीवन भर भी नहीं करना है, लेकिन दोसों, चार दिनों में हम आपको इश्री बताए हैं, कि दोसों, चार दिनों में जो गरों के स्तिती है, वो बहुती परवल है, जे दोसों, इश्रा करना दोसों, आपको बहुती मुश्किल दोस्वों अगले चार दिनों में आपशी भी को अपने जुनकाल में बहुत शारी परविड़तन लाने हैं जो कि हमने आपको बताए हैं इसको परादे दोस्वों कौन से उपाय आपको यश्मे करना चाहिए जिन से आपको अपने जुनकाल में हमेशा शुक्षमिर्दी और ह आपको अपने जाप करना हैं जो कि शुक्रवार की शाम को तुर्षी के पोधे के शामने गायके घी का दीपक जलाये और ओम, श्रींग, मंत्र का आपको जाप करना हैं और धन में ब्रिद्धी होती है, शाती घर में आये माता लक्षमी भी बहुत ज़्यदा परशन होती है, तो दोस्तों इस पाई को आप जरूर किजेगा, शाती मोती शंक में रखने शेभी धन श्यदेव भड़ता है, और दोस्तों धनानी कभी भी नहीं होती है, अगर आपके घर में शंक है, तो दोस्तों मोती का व्यश्ता करके उनमें जरूर ही रखिएगा, इसको प्रांदी दोस्तों हम आप शिवी को बढ़ा दें, कि अगले चार दिन्यों में आप शापको एक उपाई करना है, जिनसे दोस्तों आप शिवी के जुनकाल में भगवान शिव सबस इसलिए दोस्तों आपको इस बात का शिवी के घर में पदादने वाले हैं, तो दोस्तों इस बात का आपको खास द्यान रखना है, इसको प्रांदी दोस्तों आपको इस बात का ध्यान रखना है, और घर में शिवी के घर में पदादने वाले हैं, तो दोस्तों इस बात का खास्तियान रखना है इश्ग प्राम्दी दोस्वं हम आप शुक विदादें की अगले चार दिनों के अंदर आपको कौन शा महत्पुन भाई करना है जे दोस्वं जो कि आपके घर के लिए बहुत ज़्यदा आउश्यक है और घर में आए महमानों के लिए घर में आए देव सांति के अस्तापना होगी जो भी आपके अंदर रोग हैं जो भी एश्यक कश्टे हैं गिली कलेश हैं अकाश्मिग दुर्गटना आप शुवी की जुंकाल में होने लगती है दोस्वं शबीश्य आपको मुक्ति मिलेंगी और भगवान शिव और माता लक्षमी जी के अश जी दोस्वं दोस्वं एदियाग उपने जो नकाल में धन्शमति और मान्शमन पाना चाहते हैं तो दोस्वं हम आप शुव को दा दें कि आपको हमेशे अगले चार दिनों के शमे में माता लक्षमी और भगवान शिव की मनशे पूजा करनी है जी दोस्वं हम आप शुव बदा दें कि भगवान शिव को बिलपत और दूद अवशी अर्पित किजिएगा उनका विश्य किजिएगा और शाथ एगले चार दिनों में माता लक्षमी के भी आपको पूजा करनी है उन्हें लाल पुश्व अर्पित करना है दोस्वं ध्यान रखेगा इश्व अर्मी गस्तलों में कुछ ना कुछ दान करते हैं तो दोस्वं एश्य करना आप शिव के लिए जुनकाल में बहुत यदा कारगर्श शावित होंगे और बगवान भुलिनाद और माता लक्षमी हमेश्य आपके जुनकाल में प्रशन रहेंगे जिया दोस्वं इश्कु प् मानशारी भोजन को आपको बिल्कुल भी शेवन नहीं करना है दोस्वं इस बात को आप ध्यान में रखिएगा इश्कु प्रादि दोस्वं आप शुरात्विक भोजन कर सकते हैं यह आपके लिए बहुती महत्पुन शावित होंगे जिया दोस्वं एश्य अगर आप करें में कपुर जलाना चाहिए जी हां दोस्वं घर में किशीवी परकार की जो अकास में घटना है दुर घटना है दोस्वं वेश्य भी टल जाएंगी रात्री को शोने से पहले आपको कपुर जला कर ही शोना है जी दोस्वं यह अगले चार दिनों के लिए सबसे ज़दा अगले चार दिनों तक तबे को शदे भी लिप्टा कर रखना है जे दोस्वं इश्या माना जाता है कि तबे को खड़ा करके रखने से घर में लडाई होती है इसके लावाए भी घर में जो भी देवी देवताते हैं वो भी रूश हो जाते ही तो दोस्वं ध्यान रखेगा ध्यान शे भी आप इसकार को करना है कि घर में जब भी आप रोटी पगाते हैं तो उस तबे को हमेशा ही आप सिधा करके रखें कभी भी दोस्वं गेश पर खाली नहीं छोड़ें जी हैं दोस्वं कुछ लोगों की आदत होती है कि वे रोटी शेकने के बाद उन्हें खाल की शिफाई जब भी करते हैं तो दोस्वं उनमें शे थोड़ा अशा गोब मुत्र जरूरी रखिएगा दोस्वं इन शे आप शपी के घर में जो भी नकारत्मक उरजाये हैं उन्हें शभी का वास अठेगा और भगवान भोले नात और माताल लक्षमी आपसे बहुत यदा प्रशन होंगे जिया दोस्वं इसके उपरांदे दोस्वं हम आपको एक महत्कुन उपाय बताते हैं कि भगवान भोले नात को आपको प्रिशन करना है भगवान भोले दोस्वं एतने भोले हैं कि मात्रीक बिलपत्र शेही वह बहुत ही प्रशन हो जाते हैं मनिता है कि जो के भी पत्थ चढ़ाना चाहिए जियाक दोसों भगवान्य शिव का दूसूं दू दूर गंगा जल से अभिशे करनेथे शबी व्यक्तिक ईख्यु भलों की प्राप्टी के प्राब्दी होती है, इसलिए दोसों भगवान शिव को प्रशन करने के लिए भगवान शिव की किरपा पाने के लिए दोसों इन बातों का आप बिलकुल ही खास जान रखेगा जिया दोसों, शादिशा दोसों हम आप शुव को दादे की धनकी दिवी माताल लक्ष्मी को प्रेशन करने के लिए आपको शुकरवार की दिन माताल लक्ष्मी जी के मंदर में एक जटावाला, नार्यल, कमल फूल, शवा मिटर गुलाबी, या फिर शफेद कफड़ा, चमेली का तेल, दही, शफेद मिठाई, एक जोड़ा, जनेव, शाथ माताजी को अरपित करना है इसके बाद दोस्तों कपूर और देशी घीशे आर्ती करें और शुरी शुद्कापाट करें दोस्तों हम आप शुकर बता दें कि जो भी पेशों से शमंदी समयशा हैं, उन शभी शे आपको मुक्ती मिलेगी जिहां दोस्तों, जो भी आपकी जुनकाल में शमंदी खत्म होंगी, माताल लक्ष्मी आपकी जुनकाल में बहुत यदा परश्य होंगी तो दोस्वों इन चार दुनों में इनकारे को किजिएगा आप शिवी की इनकाल में जो भी शमयशा है जो भी शंकट है उन शबीशी स्वैंग माताल लक्षमी और भगवान भुरिनात शुटकारा जवशी दिलाएंगे तो दोस्वों फिर मिलते हैं नए वीडियो में तब तक कि लिए आप शिवी का धन्यवाद आप शिवी का दिन शुब हो मंगल मैं हो